बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी का शिक्षकों को लेकर आया है एक बड़ा बयान। शिक्षा विभाग ने भी पत्र किया जारी। एक तिहाई शिक्षक ही जाएंगे स्कूल, हर दिन शिक्षकों की उपस्थिति है, हर दिन जाएंगे मिडिल से लेकर प्लस टू स्कूलों के प्रधानाध्यापक। प्रधानाध्यापकों को प्रतिदिन जाना है। दो शिक्षक वाले प्राइमरी स्कूल में बारी बारी से जाएंगे अध्यापक। अद्यतन होंगे लंबित अभिलेख, भू दस्तावेज का होगा सत्यापन। नमस्कार, आप इस समय देख रहे हैं Magadh Samvaad और मैं आपके साथ हूं सुनील बॉबी। बिहार में कोरोना का ग्राफ बढ़ता जा रहा है, संक्रमित मरीजों की संख्या लगातार दोगुने होते जा रहे हैं, रिकवरी रेट भी कम होते जा रहा है, लेकिन विद्यालय खुला है। लेकिन इस समय शिक्षा मंत्री ने एक बड़ा बयान दिया है शिक्षकों को लेकर और शिक्षा विभाग ने भी बीते दिन पत्र भी जारी कर दिया है कि सभी शिक्षकों को एक साथ विद्यालय नहीं जाना है, बल्कि तैंतीस फीसदी के हिसाब से जाना है, लेकिन प्रधानाध्यापक प्रतिदिन अपने कार्यालय में मौजूद रहेंगे। जहां दो ही शिक्षक विद्यालय में हैं तो बारी बारी करके वह विद्यालय जा पाएंगे। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा है कि विद्यालयों में एक तिहाई शिक्षक ही जाएंगे, प्रत्येक शिक्षक बारी बारी से इस हिसाब से विद्यालय में उपस्थित रहेंगे। राज्य में जिस तरह से हालात बन रहे हैं उसे देखते हुए शिक्षा विभाग ने यह बड़ा फैसला लिया है। शिक्षा मंत्री श्री चौधरी ने गुरुवार को बताया कि कोरोना के बढ़ते संक्रमण के सारे शिक्षण संस्थान अट्ठाईस अप्रैल तक बंद कर दिए गए हैं। सरकार चिंतित है कि विद्यालय कैसे खुले और हमारे बच्चे कैसे पढ़ना लिखना शुरू कर दे, लेकिन हालात के आगे सरकार भी मजबूर है। परंतु कोरोना जिस रफ्तार से फैल रहा है, आगे भी अनिश्चितता की स्थिति बनी हुई है। इस परिस्थिति में भी विद्यालय में हमारे शिक्षकों की उपस्थिति अपेक्षित रही है। इस अवधि में प्रधानाध्यापक व शिक्षकगण विद्यालय में कार्यरत कार्यालय संबंधी अभिलेखों का निरीक्षण, भेजे जाने वाले प्रति प्रतिवेदनों का अधिकरण, लेखा संधारण आदि का लंबित कार्य पूर्ण कर लेंगे। साथ ही सभी राजस्व विभाग द्वारा भूमि का सर्वे का भी कार्य चल रहा है। इस स्थिति में तमाम कार्य भी कार्यालय में किए जाएंगे। तो शिक्षा मंत्री ने साफ शब्दों में कहा है कि शिक्षक तैंतीस फीसदी के हिसाब से विद्यालय जाएंगे, प्रधानाध्यापक प्रतिदिन मौजूद रहेंगे, जहां दो शिक्षक हैं बारी बारी करके स्कूल जाएंगे और जो अभिलेखों का काम है वो किया जाता रहेगा। लेकिन संक्रमण की रफ्तार पर भी चिंता जताई है। एक और बड़ी खबर इससे संबंधित है कि 18 अप्रैल तक बिहार के सभी निजी और सरकारी विद्यालय बंद तो कर दिए गए हैं, लेकिन अब उस दिन खुलने की कोई आशा नहीं है, बल्कि फिर एक हफ्ता या तीस तारीख तक तो ये कंफर्म है, मान सकते हैं कि ऐसे भी मंदिर मस्जिद जो है तीस तारीख तक बंद किया गया है, तो तीस तारीख तक फिलहाल स्कूलों को भी बंद करने की बात हो सकती है। अब देखिए कुछ ही दिन बचा हुआ है, अब आज या कल इस पर भी निर्णय आ जाएगा। कल एक खास बैठक भी होने वाली है।
मुख्यमंत्री रहेंगे, राज्यपाल रहेंगे, सभी सर्वदलीय बैठक होना है, उसमें निर्णय लिया जाएगा। स्कूल को फिर लंबे अरसे तक बंद किया जा सकता है। भले ही बिहार में लॉकडाउन नहीं हो, लेकिन उससे भी ज़्यादा पालन कराया जाएगा। लोगों को घरों में रहने की हिदायत की जाएगी। यह यह भी आपको जानकारी दे दें कि केंद्र से विशेष मदद मांगा गया है बिहार सरकार के द्वारा, और यहाँ प्रशासनिक तौर पर यह जरूर कड़ाई पेश करवाया जाएगा जो आप लॉकडाउन की स्थिति में रहेंगे। भले ही लॉकडाउन नाम नहीं दिया जाए, लेकिन एहतियात बरतने के लिए सख्ती बरता जाएगा। तो फिलहाल आप हमारे साथ बने रहें, खास सूचना पाने के लिए आप देखते रहें Magadh Samvaad. धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।